जय Hind, good morning, welcome to study power point, this is Ankit Maurya. इस नए Video में आपका मैं स्वागत करता हूं, क्योंकि यह Video है SGP polytechnic 5th semester electrical engineering के लिए और यह यूपी बोर्ड के लिए बनाई जरूर ध्यान रहे, और स्टेट भी पढ़ सकते हैं लेकिन सिलेबस मैच करने के बाद। चलिए आज की Video की हमारी टॉपिक क्या है, यह देखिए जो चैप्टर वन था आपका electrical Faults करके या फॉल्ट करके जो चैप्टर था उसकी यह लास्ट Video लेक्चर होने वाली है। क्यों? क्योंकि यह उसका लास्ट टॉपिक है और इस Video में हम जानेंगे representation of electrical fault conditions through single line diagram. इसका मतलब यह हुआ क्या कि अगर electrical Fault हो जाता है, electrical सिस्टम में electrical Fault हो जाता है, उसे हम सिंगल लाइन डायग्राम की मदद से कैसे प्रेजेंट करेंगे, कैसे दिखाएंगे, अर्थात कहने का मतलब कैसे शो करेंगे। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में समझ लीजिए फटाफट से, क्योंकि यह आपके लिए जानना जरूरी है। पेपर में आ जाएगा तो इसी तरीके से बना दीजिएगा और अच्छा खासा नंबर यहाँ से मिल जाएगा। हालांकि नहीं भी आता है पेपर में तो आपको पता होना चाहिए। हालांकि, अ, हो सकता है कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स वगैरह में पूछ ले यहाँ से क्वेश्चंस, तो आपके एक नंबर अभी से यहाँ पे कुछ बन जाएंगे, तो खराब कुछ बात नहीं है। चलिए बने रहिए Video में एंड तक, तभी मजा आ पाएगा। चलिए देखिए क्या है, यहाँ पे हमने क्या दिखा है, ये देखिए कॉलम में इस तरीके से कुछ बना लेना है। ये जो नीचे चलने वाला है यह टाइप्स ऑफ फॉल्ट, कई प्रकार के फॉल्ट होते हैं उनकी बात यहाँ दी गई है। नंबर ऑफ फेज, एक फेज में फॉल्ट हो रहा है कि दो फेज में फॉल्ट हो रहा है कि थ्री फेज में फॉल्ट हो रहा है, वो यहाँ पे दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, क्या देखते हैं भाई, देखो सबसे पहले हम लोग ओपन सर्किट फॉल्ट देखते हैं एक फेज में। ऐसे देखो चलेंगे तो ओपन सर्किट फॉल्ट वन फेज में कितना होगा, ये देखिए आर वाई बी आपकी सप्लाई जाएगी, तो एक फेज में अगर फॉल्ट होगा ओपन सर्किट फॉल्ट में तो देखिए क्या होगा, एक ओपन हो जाएगा, ओपन नाम है तो ओपन दिखाया गया यहाँ पे। उसी तरीके से दो फेज में अगर ओपन होगा तो दो फेज में हमने ओपन दिखा दिया, तीन फेज में अगर ओपन होगा तीन फेज में दिखा देंगे। तो देखा कितना आसान है, मुझे हमें क्या सभी लोग को याद करना, आप एक बार ध्यान से देखिए आपको याद हो जाएगा। देखिए इधर फेज चल रहे हैं, एक फेज, दो फेज, थ्री फेज। तो अब देखिए ओपन सर्किट की बात की तो एक फेज के लिए बात करेंगे तो एक फेज को ओपन करेंगे, दो फेज की बात करेंगे तो दो फेज को ओपन कर दीजिए, और तीन फेज को अगर बात कहें तो तीन फेज को आप ओपन कर दीजिए। चलिए आगे देखिए आपका क्या है, इसी के बाद जो फॉल्ट है, दूसरा फॉल्ट क्या है, शॉर्ट सर्किट फॉल्ट। अब देखिए शॉर्ट सर्किट फॉल्ट जो हमारा है ना, पहले तो वन फेज में, अब देखिए यहाँ पे लिखा है कि not possible in one phase. अब देखिए आपको पता होना चाहिए, ये देखिए अगर हम एक एग्जांपल लेकर कर रहे हैं, ये देखिए ये दो फेजेस हैं, अगर मैं एक फेज ना करके सिर्फ एक फेज जाए तो क्या बताइए इसमें कोई फॉल्ट उत्पन्न होगा? नहीं होगा। एक फेज में ऐसे सीधे जा रहा है तो कोई फॉल्ट नहीं उत्पन्न होगा। आप कहेंगे भाई ये फेज जा रहा है ग्राउंड से टच हो जाए, भाई हम ग्राउंड से नहीं टच कर रहे हैं, वो कंडीशन अलग है, अभी हम शॉर्ट सर्किट फॉल्ट देख रहे हैं। तो क्या होगा, सिर्फ एक फेज जा रहा है तो उसमें शॉर्ट सर्किट नहीं हो पाए हो सकता। ठीक है, चलिए अब देखिए दूसरा क्या है, शॉर्ट सर्किट फॉल्ट जो है वो टू फेज में हो सकता है। कैसे? अगर थ्री फेज सप्लाई जा रही है पावर सिस्टम या डिस्ट्रीब्यूशन कहीं भी जा रही है, थ्री फेज सप्लाई है, आर वाई बी है, अगर आर और वाई या कोई भी आपस में दो टच हो जाए, ये तो हमने सिस्टमेटिक ढंग से दिखाया, और यह जो सिंबल दिख रहा है आपको यह फॉल्ट का सिंबल है, ठीक है। तो देखिए अगर आर वाला फेज वाई से किसी कारणवश टच हो जाए, या इंसुलेशन खराब हो जाए, या फिर, अ, मैकेनिकल कोई चोट हमने लगाया उसके कारण हो जाए, या कोई अदर कारण से भी हो जाए, तो अगर आपस में दोनों टच हो जाए और इस दशा में जो सर्किट होगा उसे शॉर्ट सर्किट बोलेंगे टू फेज में। उसी प्रकार से थ्री फेज में हो जाए, ये तीनों फेज आपस में टच हो जाए, इंसुलेशन खराब हो जाए जिस वायर कंडक्टर से लोग जा रहे हैं, तो या, अ, हवा तेजी से चला, आंधी आ गया, आपस में टच हो जाए, उस, उस कारण से आपका शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हो जाते हैं। चलिए अब देखिए ओपन सर्किट आपने समझ लिया, शॉर्ट सर्किट समझ लिया, दोनों मतलब ओपन और शॉर्ट दोनों समझ लिया, किस तरीके से लिखना है ये भी आपने मतलब इसके बारे में कैसे लिखना है वो भी देख लिया। आगे देखिए जो चौथा तीसरा हमारा फॉल्ट है वो अर्थ या ग्राउंड फॉल्ट, अर्थिंग भी बोलते हैं या ग्राउंड भी फॉल्ट बोलते हैं, दोनों चीज बोल सकते हैं। अब देखिए अगर एक फेज में फॉल्ट होगा तो कैसे उत्पन्न होगा, देखिए कोई भी एक फेज वायर, हमने सिस्टमेटिक ढंग से देखा इसलिए ऐसे लिखा है, कोई भी एक फेज वायर ग्राउंड से टच हो जाए तो एक फेज में आपका क्या होगा, अर्थ फॉल्ट उत्पन्न हो जाएगा। उसी तरीके से एक फेज आपका ग्राउंड से तो टच ही, लेकिन दूसरा फेज इस वाले फेज से टच हो जाए और ये टोटल ग्राउंड से हो जाए तो आपका क्या होगा, वाई और बी आपस में टच हो जाए और फिर बी वाला पुनः ग्राउंड से हो जाए, तो इस प्रकार के हम लोग फॉल्ट को क्या बोलेंगे भाई, इस प्रकार को टू फेज में हमारा अर्थ फॉल्ट हुआ या ग्राउंड फॉल्ट हुआ। उसी प्रकार से तीन फेज में हो जाए, मतलब आर वाला वाई से टच हो जाए, वाई वाला फिर मिलके बी से टच हो जाए, फिर बी वाला ग्राउंड से टच हो जाए, मतलब इस तरीके से आपस में टच हो जाए, तो इस तरीके के जो फॉल्ट उत्पन्न होते हैं उसे हम लोग अर्थ या ग्राउंड फॉल्ट के नाम से जानते हैं। आपने समझ लिया। चलिए अगला आप देखिए, अगला आपका क्या स्टेप है कि कंबाइंड या मिक्स्ड फॉल्ट, मतलब कंबाइंड मतलब मिले जुले कैसे फॉल्ट होते हैं, मतलब इसमें क्या होगा आपका ओपन भी होगा, शॉर्ट भी होगा, ग्राउंड भी होगा, इस तरीके के भी फॉल्ट बन सकते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए हमने शॉर्ट वाला नहीं दिखाया, लेकिन शॉर्ट वाला भी बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे समझिए मेरी बातों को, कंबाइन देखिए क्या किया गया, अगर वन फेज में कम मिक्स फॉल्ट अगर हम लोग करें तो क्या कर सकते हैं, हम लोग ये करते हैं एक फेज में, एक फेज में क्या करते हैं हम लोग ओपन सर्किट, मतलब यहाँ पे क्या किया ओपन सर्किट फॉल्ट दिखा दिए और इसी पे क्या किया, इसी फेज को हमने ग्राउंड से भी टच करा दिया, तो ओपन सर्किट फॉल्ट में इसी तरीके बनेगा। ये मत कहना, ये मत करना गलती कि इसको तो ग्राउंड से टच कर दे, ये वाला जो यहाँ पे हमने ओपन सर्किट दिखाया इसको दूसरे फेज में कर दे, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए दूसरा क्या है, क्योंकि एक फेज के लिए बात हुई, इस वाले में क्या करेंगे, दो फेज की बात हो रही है, तो दो फेज में क्या करेंगे हम लोग मिक्स टाइप करेंगे, तो हम एक को क्या करें ग्राउंड से टच कर दिए और आर वाले फेज को हमने क्या किया, हमने ओपन सर्किट दिखा दिया, तो दो फेज में हमारे फॉल्ट यहाँ पे उत्पन्न हो गए। तीसरा आपका जो यहाँ पे देखने को मिलता है, हमने कहा गया कि थ्री फेज में अगर फॉल्ट दिखाना है मिक्स्ड टाइप का, तो हमने क्या किया, बी को ग्राउंड से कर दिया, आर और वाई जो है हमारे, इन दोनों को हमने क्या किया, ओपन सर्किट फॉल्ट को शो कर दिया, दिखा दिया।
तो इस तरीके के गाइस कुछ थे कि अगर हमारा फॉल्ट उत्पन्न हो जाए इलेक्ट्रिकल सिस्टम में तो हम उसे सिंगल लाइन डायग्राम की मदद से कैसे दिखा सकते हैं। आई होप गाइस आपको यह क्लास पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे नए मतलब इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा चैप्टर टू के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।